Good morning students, welcome back to my YouTube channel englishwala. Dear students, आज के वीडियो में मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए model set 5 of class 11th। Exam को देखते हुए मैं आप लोगों के लिए सेट 1, सेट 2, सेट 3, सेट 4 का वीडियो अपलोड कर चुका हूं। यह अंतिम सेट 5 का वीडियो मैं आज अपलोड करूंगा और इसके बाद आपका एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम के जस्ट बाद आप लोगों के लिए आंसर की को मैं आंसर की का भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा। इसलिए यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, ताकि उन्हें भी मेरे चैनल का फ़ायदा हो सके। डियर स्टूडेंट्स, आज का पहला क्वेश्चन मैं स्टार्ट कर रहा हूँ क्वेश्चन नंबर 7 से। We need to draw the main points of the material in. हमें मेन पॉइंट मेंशन करने की आवश्यकता होता है क्या चीज़ में? लेटर राइटिंग में, एप्लीकेशन, सब टाइटलिंग, नोट मेकिंग में। नोट मेकिंग में हम लोग मेन पॉइंट को मेंशन करते हैं। We use the phrases mainly in. मुख्य तौर पे फ्रेजेज का प्रयोग किया जाता है क्या चीज़ में? फ्रेजेज का प्रयोग क्या चीज़ में किया जाता है? तो इसका भी नोट मेकिंग में प्रयोग किया जाता है। फ्रेजेज का मतलब short form of sentences. Examples of stamp collecting, painting etc are the kinds of activities. Stamp collect करना, पेंटिंग करना, यह किस प्रकार के एक्टिविटीज में आएगा? Note making, essay writing, hobbies, letter writing. तो यह हॉबीज के कैटेगरी में आएगा। Next, in general letters are of how many times. General जो लेटर होता है वह कितने प्रकार का होता है? टू प्रकार का, टू प्रकार का। The complimentary close in letter writing is followed by. Letter writing के दौरान जो कॉम्प्लीमेंट्री हम लोग लिखते हैं वह क्या होता है? Offering assistance, your sincerely truly E T C, dear dad mother E T C, respected to the E T C. I think option number B, क्योंकि लेटर जब क्लोज होता है तो कॉम्प्लीमेंट के तौर पे हम लोग your sincerely, your obediently, your truly E T C mention करते हैं। The purpose of letter writing is to, letter writing का पर्पस होता है give information, show politeness, communicate personal feelings, invitations. तो communicate personal feelings, personal feelings को कम्युनिकेट करने का ही मेन पर्पस होता है letter writing.
लेटर्स यूजुअली एंड्स, लेटर हमेशा प्रायः अंत होता है पोलाइटली, पोलाइटनेस के साथ किसी भी लेटर को हम लोग अंत करते हैं। Choose the grammatically correct sentence for the given jumbled word. Jumbled word दिया हुआ है, इसमें से करेक्ट सेंटेंस आपको बनाना है। यह सेंटेंस भी दिया हुआ है लेकिन ये उल्टा पुल्टा। इसमें देखिए माइंड, माइंड नहीं होगा, माइंड के बदले में मेंड होगा। तो इसमें क्या होना चाहिए, जैसे मेंशन किया हुआ है is never to it mind late to. इसका सही सही आंसर आएगा it is never late to, sorry it is never too late to mend. Option number D बिल्कुल सही है। Fill in the blanks from the given options. Blanks को फिल करना है, ऑप्शन में दिया हुआ है उससे। He is studying to be dot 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 engineer. वह पढ़ रहा है बनने के लिए क्या, इंजीनियर। इंजीनियर के पहले द एन का प्रयोग होगा। Next, he dot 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 a song when the bell rang. When the bell rings होना चाहिए, यहाँ पर व्हेन द बेल रिंग्स होगा तब ऑप्शन नंबर ए जाकर सही होगा। तीन, work hard lest you dot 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 fail. मेहनत कीजिए कहीं ऐसा ना हो आप फेल हो जाएं। आई थिंक शुड का प्रयोग होगा। शुड का प्रयोग वाक्य में लिस्ट के साथ किया जाता है। यहाँ पे लिस्ट है ना, जब लिस्ट होता है तो उसके बाद वाला सेंटेंस में वर्ड जो आएगा वह शुड ही होगा, शुड के अलावा दूसरा नहीं होगा। और यहाँ पर शुड का मीनिंग चाहिए नहीं होता है। इसका प्रयोग वार्निंग को बताने के लिए किया जाता है जब इस तरह का कंडीशन आ जाए तब। My friends are watching the match, इसके करेक्ट फॉर्म को आपको फाइंड करना है। My friends are watching the match, इसका करेक्ट फॉर्म मेरे ख्याल से यह होगा the match is being watched by my friends. अब आते हैं लिटरेचर के पास। लिटरेचर में स्टेंजा दिया हुआ है और फोटोग्राफ से। The cardboard shows me how it was when the two girls cousin went paddling. Cardboard picture को बोला गया है जिसको फ्रेमिंग किया हुआ है लकड़ी के माध्यम से। लकड़ी का मतलब फ्रेमिंग बनाया गया है, उसमें पिक्चर है। उस पिक्चर को देखकर पोएट बोलती है कि कार्डबोर्ड के माध्यम से पता चलता है, पिक्चर के माध्यम से पता चलता है कि कैसा था उस समय। उस समय when the two girls cousin went paddling, जब दो चचेरी बहनें पैडलिंग करने के लिए गई थी, वो भी छिछला पानी में, समुद्र के किनारे बीच में उन लोग पैडलिंग करने के लिए गए थे। Each one holding one of my mother's hand, और दोनों बहनें जो चचेरी बहनें थी दोनों मेरी माँ के हाथों को पकड़ी हुई थी। And she the big girl some twelve years or so, उसमें मेरी माँ सबसे बड़ी लड़की थी, लगभग लगभग बारह और उसके आसपास की उम्र की थी। All three stood still to a smile, दो चचेरी बहनें और मेरी माँ तीनों वहीं पर छिछला पानी में एकदम शांत खड़ी थी और मुस्कुरा रही थी। उनके मुस्कुराने के दौरान उनके चेहरों से होकर हेयर मतलब उड़ रहा था और उसी क्रम में at the uncle with the camera, uncle जो थे कैमरा से उन लोगों का फोटो क्लिक कर रहे थे। अब क्वेश्चन देखते हैं। Each of the two girls were holding one of whose hands. Each of the two girls, प्रत्येक दोनों चचेरी बहनें किसके हाथ को होल्ड करके रखी हुई हैं? तो मेरी सॉरी मदर्स के हाथ। The big girls of the age of, बड़ी लड़की का उम्र था twelve years. The world paddling slums, the world pad, pad, the word paddling, वो वर्ड जो पेडलिंग है इसका मतलब क्या है? पेडलिंग का मतलब यहाँ पर क्या होगा? तो to walk in the water that is not very deep, सही बात है। Who was there with the camera, camera के साथ कौन था? Uncle. What has not change over the years in the poem of photograph, photograph poem में वर्षों तक क्या चीज़ में बदलाव नहीं हुआ है? तो समुद्र में बदलाव नहीं हुआ है। She enters the thickness, who is the refer to in the poem the laburnum. The laburnum में शी एंटर्स द थिकनेस, यहाँ पर the she enters the thickness इसमें रेफर किसको किया गया है? बर्ड को। बर्ड बोले तो उस गोल्डफिंच पक्षी को जो थिकनेस में एंटर की थी। Next one is showing her weird face identity mask, who is the speaker. Showing her weird face identity mask इसको कौन बोला है? द पोएट बोली है। The word latent in the poem childhood means same as, जो चाइल्डहुड पोएम में वर्ड यूज किया गया लेटेंट का, इसका मतलब है हिडन, क्योंकि लेटेंट का मतलब छिपा हुआ, तो यहाँ पर हिडन का भी मतलब छिपा हुआ। The speaker's childhood had gone as he noticed when he was of. Speaker जो है, पोएट जो है, अपने बचपना को खोया हुआ पाता है, उस पर ध्यान देता है कब? जब वह इलेवन ईयर्स का था। Who is the poet of father to son? Father to son poet, poet का पोएम का नाम एलिजाबेथ जेनिंग्स है। The whole tree trembles and thrills, पूरा लेबर्नम टॉप कांप उठा और रोमांचित हो उठा। कब? जब उसके, उस पे गोल्डफिंच आई थी तब। The word sustainable means same as, the word जो है सस्टेनेबल का इसका सेम मीनिंग होगा एवर लास्टिंग। सस्टेनेबल का मतलब सतत, एवर लास्टिंग का मतलब कभी नहीं खत्म होने वाला। No generation has a free hold on his earth, on this earth, who said these words. इस वर्ड को, इस सेंटेंस को कौन बोला कि किसी का भी धरती पर पूर्ण स्वामित्व नहीं है, मतलब पूरा धरती पर उसका मालिकाना हक नहीं है। कौन बोला यह बात? तो मार्गरेट थैचर बोले थे। Next one is the portrait was of a, portrait था किसका? तो लेडी का। Who had always been short and fat and slightly bent, कौन हमेशा झुक कर चलती थी, जो नाटी थी, यहाँ पे मोटी भी दिया हुआ फैट, तो कौन था? तो ग्रैंड मदर थी। Next, the mummy is in very bad condition because of what Carter did in 1920, who said this. यह सेंटेंस कौन बोला कि जो कार्टर ने किया 1920 में मम्मी के साथ, उसके कारण मम्मी का कंडीशन बहुत ख़राब हो गया था। कौन बोला? तो यह जाही हवास बोले थे, Zahi Hawass. The tomb of Egyptian king Tut was discovered in, Egyptian राजा टट का टोम को डिस्कवर्ड किया गया 1922 में। Bad luck still there is one comfort, who said this. यह लाइन कौन बोला? फ्रैंक ने बोला था। नेक्स्ट होगा आपका how many types of living species scientist have catalogued which shared mankind on this earth. वैज्ञानिकों के अनुसार कितने लिविंग थिंग्स का लिस्ट बन, बनाया गया है अभी तक जो धरती पर ह्यूमन बींग्स के साथ, मैनकाइंड के साथ शेयर करते हैं। तो 1.4 मिलियन, यहाँ पे 14 मिलियन है, 1 पॉइंट बीच में पॉइंट शायद मिस प्रिंट हुआ है, 1.4 million right answer. According to a treaty of 1908, 1908 के संधि के अनुसार that lease was to expire the year, वह लीज एक्सपायर होना था कौन से साल में? तो इसका आंसर मुझे नहीं पता है, आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से दीजिएगा। Next one is who wrote the story Ranga's marriage. Ranga's marriage story को कौन लिखा है? तो मस्ती वेंकटेशा अयंगर ने। Who only qualified as a doctor last week, doctor के रूप में पिछले ही सप्ताह कौन बाहर निकला था, क्वालिफाइड हुआ था? तो Ernest Well. Last one is Who enters in the scene left slowly looking miserable wearing the wrap. Scene में लेफ्ट से स्लोली कौन एंटर करती है? लुकिंग मिजरेबल, जो दयनीय जिसका कंडीशन दिख रहा था और वह अभी भी रैप वेयर कर रही थी। डोरिस, वही पियर्सन्स की बेटी। डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि थोड़ा सा भी यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो, और यदि पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, हो सके जितना आप सपोर्ट कर सकते हैं कीजिए।